जा हिंद इस विडियों में लोग बिजासागर पॉलिटेक्स लिम्टेड़ कंपनी पर बात करेंगे बिजासागर नाम से बहुत सारी कंपनी आ है और उन्हें से ज्यादा तर पेनिया श्टॉक ही है लेकिन इस विडियों में लोगों की वह वीडियो बनाए तो इसके उपर समझते हैं सबसे पर देखेंगे कंपनी का मार्केट के पैसाइटालिस करोन अर्थाथ कंपनी पेनी श्टॉक है और काफी छोटी कंपनी अर्थाथ करोन मतलब कोई भी इसको ऑपरेट कर सकता है यहां तक आने के बाद जो डाउन ट्रेंड चली रहा है यह जो हाई बनाए कंपनी का उसर फ्राइस शुरू हुआ और यही खासियत खती है जब उठेना सुरू होता है तो खुब उठता है और जब गिरना सुरू होता है तो लगतार गिडते ही चला जाता है बारे में कहा जाते हैं कि चल गया तो चांद तक नहीं चला तो साम तक मतलब इसको खुबसूरती कहें बुराई कहें जो भी कहें कमाने वालों ने यहां कमाया ही होगा रिटर्न देखेंगे आप तो एक सब्ताम में 10% का रिटर्न निगेटिव में है और एक माह में 41% टूट चुका है लेकिन साल भग का रिटर्न अभी 83.33% मतलब पुजेटिव में दिखा रहा है लेकिन जैसे शेयर प्राइस जैसे जैसे नीचे जाता जाएगा वैसे इसका ए यह सेयर प्राइस इससे भी नीचे चला गया रहेगा तो मनली जी उसके बाद जब अपर सकीट लगता है उससे उपर जाएगा तो यह जो अभी इसका प्राइस से यह ही इसका क्या हो जागा रिश्टेंस लेवल हो जाएगा और इसका सपोर्ट लेवल एक रुपया 35 पैसा अब इस Share price नीचे आघ है नीचे आकर यहां तक आ सकता है 1 के रुपय का 25 पैसा तक और यहां तक भी नहीं रुका तो इसके भी नीचे आएगा एक रुपय का असपास तक आ सकता है उसके नीचे जाने की सम्भावना नहीं है तो अधिकत्पम Share price इसका कहा तक आ सकता है 1 किसे नीचे कंपनी का सेर प्रैस धानी की समभावना नहीं है अब आएजे क़छे कंपनी का फंडनमेंटल कि इतना इश्ट्रॉघ समझेंगे दिसंबर तिमाही की नतिजिए कोई दिन पहले ही आये हैं उसमें आप देखेंगे कि इसका जो रिभिन्युत है Q2 में 1.49 लाग का हुआ था जो कम होकर Q3 में 1.06 अर्थात 1.06 लाग का ही रह गया है मतलब revenue में गिरावट हुआ है और अच्छा खासा गिरावट हुआ है वहीं अगर profit की बात करें देखिए 50 लाग का प्रोफिट हुआ था Q2 में जो कम होकर सिर्फ 10 लाग करा गया है और अर्णिंग पर शेर देखिए Q2 में माइनस में था Q3 में 00 हो गया है अर्थात Q2 नतीजे जो आये हैं उसके business पर कर सकते हैं कंपनी का वरत्मान का कामकाज बहतर नहीं चल रहा है कमपणी को ओर नहीं में कंपणी का इस नहीं हो रहा है यहां देखिए种 में – 10.72 मतलब 10 क्रों 72 लाग की जो रिजटीटी मैं मतलब यह अच्छी बात है लेकिन आप लियाबिलिटीज देखिए जितना असेट से उसका अधार लगवाग इसके पास लियाबिलिटीज भी है और यहाँ भी साल दर साल बढ़ती ही जा रहा है यहां तक जो हमने पार्ति देखिए और जो कंपनी के क्वाटेली रिजल देखा इसक यहाल नहीं देरे 2015 तक 2015 के पहले तक भी हर एक साल डिविडेंट देती थी लास्ट डिविडेंट कंपनी ने 22 सितंबर को दिया था 0.03 पैसा बेहद कम हाला कि यह सिर्फ 2015 में 0.03 पैसा दी थी उसके पहले आप देखेंगे 2014-2012 में तो 10-15 पैसा कंपनी डिविडेंट देती उसका मतलब कंपणी में कुछ ना कुछ गरबर जला जरूर है और हमने इसका इनालिसिस किया तो उसके माध्यम से भी कह सकते ही कंपणी में रुकना मुनासिब नहीं होगा कंपणी के कमा कर देना था बहले यह Operators ने ही कम वाया हो लेकिन जितना कमा कर देना था कंपनी कमा लेकिन उसके लिए काफी समय देना होगा इंतजार करने की ज़रूरत है अगर आपके पास इस कंपनी के सेर हैं और लॉस में हैं तो फिर भी मेरा जो अपना निकल जाएगे बाकी आपकी क्या रहा है आप ठाड़ना चाहिए तो ठाड़ भी सकते आने वाले समय में बेसक उठ बूठे गाई तो जब बूठेगा आप इसके निकल जाएगा और जो नए लोग हैं उनसे मेरा सलाह है मसवरा है कि बिल्कुल आप इसमें इंवेश्मेंट मत कीजिए रिस्की है रिस्क हो सकते आपका पैसा डूप सकता है तो उमीद करता हूं वीडियो इंफर्मेटीव ल